नमस्कार मैं हूँ कार्तिक इस्तनापुरी और आप देख रहे हैं All India News तो लोगसभा में कल बिल पास हो गया और अब जो सरकार के ऊपर जम्मिदारी आती है वो यह है कि क्या कल लाजसभा में यह बिल पास हो पाएगा या नहीं वहीं विपक्स इसका कड़ा विरोत कर रहे है असुदिन ओवैसी ने तो बिल की कौपी भी फार दी और राहूल गांदी जी कह रहे है कि जो भी इस बिल का समर्थन करेगा वो भारत के समविदान की नीव को खोगला कर रहा है तो इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमाई साथ बीजेपी की प्रवक्ता प्रिया में जुड़ी हुई है तो में से इसी सवालों का जवाब मांगेंगे वहम जो ओवैसी जी ने कल बिलफारा उन्होंने कहा कि जो माइनॉरिटी से उनके साथ भेदवा हो रहा है उनके साथ अत्याचार के लिए ये बिलाया क्या कहिए सबसे पहले तो जिस समीधान के तहट वो संसद में खड़े थे और संसद में खड़े होके उस समीधान की धजिया उड़ा रहे थे तो बड़ी शर्मनाक बात है इस देश में जितने अधिकार और जिन अधिकारों का फाइदा लेकर वो संसद में खड़े हैं उन्हें उनका भी सम्मान नहीं है दूसरी बात जहां तक उन्होंने कहा कि वो देश की नीव को खोकला करने की बात करेगा तो सबसे पहले उनसे ये पूछना चाहिए कि क्या इस देश की नीव रोहिंग्याओं से बनी है क्या इस देश की नीव उन घुसपैठियों से बनी है जो यहाँ पर बॉर्डर रातो रात क्रोस करकर आ जाते हैं जो हमारे देश के नागरिक नहीं है हमारे देश के संसाधनों को खसोट रहे हैं हमारे देश के जो असली अधिकारी है उन साधनों के उन रोजगार के साधनों के उनके अधिकारों को छीन रहे हैं वो नीव है क्या तो इसका जवाब अपने आप में मिल जाएगा कोई पागल नहीं है इस देश की जनता पागल नहीं है उनको पता है कि क्या हो रहा है जिनसे ना निगलते बनेगा ना उगलते बनेगा उन्हें इस देश की जंता को मुझ भी दिखाना है वोग आूट कर जाएंगे तो पास हो जाएगा ये तो आपने कहा कि सिफषेना ने समर्दन कर दिया है लेकिन एह देखा जाते हैं कि सिफषेना आखरी मौके पर आके दिखाना है अपनी पार्टी की क्या टी बनाते हैं लोग पार्टियों क्या सब्सक्राइब लेकिन जब बीच में किन आमने समर्थन की आना हम खिलाफ में थे हम वोक आउट कर गए यह कार जा रहा है कि लोग सभा चुनाव के पहले बीजेपी ने एनर्सी का मुद्दा उठाया लेकिन आप पर्शिम बंगाल के जब चुनाव आ रहा है तो यह अब इस बिल का मुद्दा उठा दिया तो इस बिल पर भी राजनीतिक इने में किसी स्टेट का विदानसभा का या वैसे एलक्षन चलता ही रहता है वो टाइम अपने हिसाब से डिसाइड कर ले तब उठा देंगे संसद के सत्र अपने हिसाब से बुला ले तब उठा देंगे अब जो ज़रूरी चीजे हैं वो टाइम पे लाई तो जाएंगी अब संसद का सत्र चल रहा है तो क्या इनके घर पर नोटिस भेजना है संसद का सत्र चल रहा है संसद में बिल रखा जाएगा उस पर बहास होगी फिर उसके उपर वोटिंग होगी वह पास होएगा यही तो प्रिक्रिया होती ही न सवीधान के अंदर इसी बिल पर प्रियंका गानी वाडरा जी का भी आता है बयान उन्होंने कहा है कि ये एक तरह की बीजेपी कट्टरता कर रही है और जो ये सिंबलाइज एजेंडा चला रही है हम उसके खिलाफ कर रही है लेकिन आपकी सेमपेथी किसकी तरफ है गुसपैथियों की तरफ रो रहा है कि बंगर मंगल के इसले इसा किया जा रहा है तो अगर इलेक्षिन है तो आपकोा फर्क क्या पढ़ने वाला है कहीं ऐसा तो नहीं जो utz बैंका जोतलाय यूट क्या इसलिए नोगों के पेरों के नीचे से посмотрим कि तो पास होना है और जिस तरह के लोगसभा में विपक्षियों ने विरोध किया, क्या लगता है विरोध का सामना फेसे करना पर दो है? विरोध का सामना तो जैसे लोग सभा में हुआ वैसे राज्य सभा में भी लोग उचलेंगे लेकिन कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला बिलतो पास होगा मैंने आपको समीकरन बता दिये क्यों पास होगा